2023 में अधिक मास कब है और अधिक मास होता क्या है, ये दोनों चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ। सौर वर्ष और चंद्र वर्ष में सामंजस्य स्थापित करने के लिए हर तीसरे वर्ष यानी कि हर 36 महीने और 16 दिन के बाद पंचांगों में एक चंद्रमास की वृद्धि कर दी जाती है, यानी कि एक चंद्रमास को बढ़ा दिया जाता है और इसी को अधिक मास या अधिमास या मलमास कहते हैं, यानी कि इसको अधिमास भी कहा जाता है, मलमास भी कहते हैं और अधिक मास भी कहते हैं। तो इस साल जो है 2023 में अधिक मास जो है वो मंगलवार 18 जुलाई 2023 से बुधवार 16 अगस्त 2023 तक होगा, यानी कि साल 2023 में अधिक मासों के दिनों का जो समायोजन है वो सावन के महीने में होगा। इस कारण से सावन का महीना जो है वो 2 महीनों का होगा, यानी कि आप इसको इस तरीके से भी कह सकते हैं इस बार 2 सावन होंगे। तो 2023 में जो है वो जुलाई के महीने में अधिक मास होगा, आधी जुलाई और आधा अगस्त, आप इस तरीके से इसको समझ सकते हैं। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।